हे हेलो एवरीवन, मैं राहुल। चलिए आज हम लोग बात करेंगे हमारे लास्ट वीडियो की, जहां पर हम लोगों ने सीखा था ऑप्शंस क्या होते हैं। चलिए आज मैं आप लोगों को उसी के आगे थोड़ा से और ट्रिक्स बताऊंगा कि option market के अंदर हम लोग कैसे काम कर सकते हैं और क्या-क्या तरीके हैं जिससे हम लोग प्रीमियम्स को इवैल्यूएट कर सकते हैं, यानी वो कौन सा तरीका है जिससे हम लोग सही प्रीमियम खरीद सकते हैं। जी हाँ, मेरे साथ आप देख रहे हैं thetradinginstitute, मैं राहुल आपका welcome करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं हम लोग ऑप्शन के साथ में। चलिए आज हम लोग शुरुआत करेंगे ऑप्शन के साथ में। ऑप्शंस ऑलरेडी क्या होते हैं हम लोगों ने देख लिया था लास्ट वीडियो के अंदर। अगर लास्ट वीडियो आप लोगों ने मेरा ऑप्शन से रिलेटेड नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप लोग, अ, वीडियो का लिंक पा सकते हैं। मैं आज शुरुआत करूंगा ऑप्शन के पार्ट टू की, जहां पर हम लोग इवैल्यूएट करेंगे कि option market में प्रीमियम्स को कैसे बनाया जाता है। लास्ट ये वीडियो था तो लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने सीखा था कि भाई ऑप्शंस है क्या। एग्जैक्टली ऑप्शंस को मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया था। प्रीमियम और इंश्योरेंस इंडस्ट्री को एग्जांपल में लेकर मैंने आप लोगों को समझाया था। तो अब मैं आप लोगों को ऑप्शंस के बारे में फर्दर चीजें बताऊंगा कि ऑप्शंस के बाद हम लोग प्रीमियम्स को कैसे खरीद सकते हैं। यानी option market तो समझ में आया कि option market है क्या। अब option market में मेजर मेजर एलिमेंट्स यानी इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं वो हम लोग देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, सबसे पहला तो स्पॉट प्राइस, ठीक है। यानी अगर ऑप्शंस के अंदर आप जा रहे हैं तो स्पॉट प्राइस is like हमारे लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। आप स्पॉट बोल लीजिए या फिर इसको बोल दीजिए अंडरलाइन असेट वैल्यू, ठीक है, अंडरलाइन असेट जहां से आपका एक्चुअल भाव डिराइव्ड होता है, ठीक है। दूसरा प्राइस जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस हमारे लिए फ्यूचर प्री डिटरमाइंड प्राइसेस हैं, यानी वो रेंज, ठीक है, जिसको हमें खरीदना है या फिर बेचना है, that is called future prices. तीसरा इंपॉर्टेंट एलिमेंट हमारे लिए ऑप्शन टाइप, ठीक है, ऑप्शन टाइप। अब ऑप्शन टाइप, ऑप्शन का नाम ही ऑप्शंस है, यानी बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, लेकिन नहीं, यहां पर आप लोगों को दो ऑप्शंस मिलते हैं। First one is a call option and second one is a put option, ठीक है। तो दो ऑप्शंस हैं जिससे आप लोग फ्यूचर खरीद सकते हैं। एंड थर्ड जो मोस्टली इंपॉर्टेंट है that is called premium, ठीक है। प्रीमियम बोल दीजिए या फिर इसको बोल दीजिए आप लोग टोकन अमाउंट। एक छोटा सा, एक छोटा सा टोकन अमाउंट जिसको देकर हम लोग बड़ी सी बड़ी जगह पर हम लोग जो है वो एक बैटिंग कर सकते हैं या बिडिंग कर सकते हैं। और last but not the least volatility, ठीक है। ये वॉलेटिलिटी को आप आईवी भी बोल सकते हैं, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी। तो ये पांच फैक्टर्स हैं, तो इन पांच फैक्टर्स पर ऑप्शन पूरी तरीके से वर्क करता है। अब वन बाय वन मैं आप लोगों को सिंपल सा स्टेप बताता हूं कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री की तरह पूरा option market काम करता है और हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं। बेसिकली हम लोग बाजार के अंदर वॉलेटिलिटी देखते हैं, अगर वॉलेटाइल मार्केट होता है तो हम लोग स्ट्राइक यानी उस फ्यूचर प्राइस रेंज को हम लोग प्रिडिक्ट करते हैं। उस फ्यूचर प्राइस रेंज को प्रिडिक्ट करने के लिए हमें करंट बाजार भाव देखना होता है और उस करंट बाजार भाव के हिसाब से हम लोग ऑप्शन खरीदते हैं, कॉल या पुट। कॉल किस लिए इंडिकेट होता है? कॉल इंडिकेट होता है बुलिश मार्केट के लिए और पुट इंडिकेट होता है बियरिश मार्केट के लिए। और इस कॉल और पुट के ऑप्शंस को खरीदने के लिए will pay the premium और टोकन अमाउंट। यानी ये पूरा option market चलता कैसे है? ये option market चलता है पूरा बिडिंग्स के ऊपर। यानी शर्त अगर लगाई है बाजार के ऊपर जाने की और बाजार अगर ऊपर चला गया तो आपको आपकी प्रीमियम अमाउंट के ऊपर प्रॉफिट मिलेगा, और अगर आपने शर्त लगाई है नीचे जाने की और बाजार नीचे चला गया तो आपको आपकी प्रीमियम अमाउंट के ऊपर रिवॉर्ड मिलेगा और यही रिवॉर्ड आप लोगों का प्रॉफिट होता है। सो, इस तरीके से पूरा option market काम करता है। तो ये पांच फैक्टर्स है ऑप्शंस के अंदर इजीली हम लोग रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। इन पांचों फैक्टर्स को जानने के लिए आपको सबसे पहले जानना क्या होगा, आपको सबसे पहले जानना होगा कि व्हाट इज प्रीमियम. ठीक है, ये प्रीमियम अमाउंट बनता कैसे है। अगर आप किसी भी आ, मार्केट के अंदर आप जाएंगे तो ये प्रीमियम अमाउंट आप लोगों को कुछ फैक्टर से मिलता हुआ बनेगा। प्रीमियम दो फैक्टर से मिलके बनती है, intrinsic value plus time value. ठीक है, यानी जब हम लोग ऑप्शंस की बात करते हैं तो ऑप्शंस में प्रीमियम भी कुछ एलिमेंट से मिलकर बनती है। और जैसे हम लोगों ने देखा premium is a token money. Premium को बढ़ने और घटने के लिए, यानी प्रीमियम जब बढ़ती घटती है तो उसके पीछे एक बड़ा सा फैक्टर काम करता है, इंट्रिंसिक वैल्यू। और ये इंट्रिंसिक वैल्यू कुछ नहीं है, it is a relationship between spot price and a strike price. यानी स्पॉट जो बाजार का लाइव भाव है और स्ट्राइक यानी जो फ्यूचर प्राइस रेंज है जो आप लोग खरीदते हैं, तो जिस स्ट्राइक को आपने खरीदा है उसके कंपैरिजन में आपका स्पॉट प्राइस कहां लाई कर रहा है। अगर स्पॉट प्राइस आपके स्ट्राइक के बहुत पीछे है या बहुत आगे है तो आपकी प्रीमियम का रेट उस हिसाब से डिसाइड होगा और यही रिलेशनशिप आपकी प्रीमियम को बढ़ाता है और घटाता है। तो आपकी प्रीमियम के अंदर बढ़ने का और घटने का जो फैक्टर है वो केवल और केवल इंट्रिंसिक वैल्यू है और यही इंट्रिंसिक वैल्यू कहलाता है दोनों के बीच का रिलेशनशिप, यानी स्पॉट और स्ट्राइक प्राइस के बीच का रिलेशनशिप। अब टाइम वैल्यू क्या है भाई? टाइम वैल्यू हमेशा डेप्रिशिएट होती है, यानी किसी चीज को भविष्य में मैं खरीदूंगा तो उसके अंदर मुझे एक टाइम का वैल्यू देना पड़ेगा और ये टाइम का वैल्यू हर वक्त डेप्रिशिएट होता है, यानी it will expire.
At its expiration date, यानी ये इसकी एक्सपायरेशन डेट पर पूरी तरीके से जीरो हो जाएगा। इसलिए option market का सिंपल सा फंडा है, अगर मेरा डिसाइडेड फ्यूचर मेरी तय तारीख तक नहीं आया तो मेरी प्रीमियम पूरी तरीके से गल जाएगी, पूरी तरीके से प्रीमियम मेरी खत्म हो जाएगी, ठीक है। और अगर मेरा फ्यूचर यानी प्रिडिक्टेड फ्यूचर एक्सपायरी से पहले आ गया तो मुझे उसके प्रति रिवॉर्ड मिल जाएगा। यानी जिस चीज के लिए मैं प्रीमियम अदा कर रहा हूं वो चीज होना चाहिए, यानी जो इवेंट फ्यूचर में होने वाला था, फ्यूचर की डेट में होने वाला था, फ्यूचर के रेट में होने वाला था, वो अगर उस फ्यूचर की डेट से पहले कभी भी हो जाता है तो मुझे मेरी प्रीमियम के ऊपर रिवॉर्ड मिल जाएगा। यही option market का सिंपल सा फंडा है। यानी अगर मैं प्रीमियम का बायर बनता हूं तो प्रीमियम का बायर बेनिफिट्स उठाएगा और प्रीमियम का सेलर लॉसेस देगा, और अगर वो प्रीमियम गल जाती है तो उसी के ऊपर प्रीमियम का सेलर बेनिफिट उठाएगा, प्रीमियम का बायर लॉस उठाएगा। तो this is all about buying a premium और सेलिंग अ प्रीमियम। तो इसी प्रीमियम का मैं कॉल बाय करके बायर बन जाता हूं और इसी प्रीमियम का कॉल सेल करके प्रीमियम का सेलर बन जाता हूं। यानी कुछ लोग प्रीमियम को खरीद रहे हैं और उसी के दूसरे पहलू पर उस प्रीमियम को कुछ लोग बेच भी रहे हैं, इस उम्मीद में कि वो नीचे आ जाए या इस उम्मीद में वो ऊपर चला जाए। तो सिंपल सा फंडा है, मार्केट के अंदर जो प्रीमियम है वो बढ़ने घटने का सीधा संबंध है आपके स्पॉट और स्ट्राइक के बीच के डिफरेंसेस का। क्लियर है? और ये डिफरेंसेस आप लोगों के सामने आते रहते हैं, बदलते रहते हैं। क्यों? क्योंकि स्ट्राइक प्राइस चेंज नहीं होता है, स्पॉट प्राइस हमेशा चेंज होता रहता है। और स्पॉट प्राइस चेंज होगा तो आपकी प्रीमियम का रेट भी चेंज होगा। स्ट्राइक प्राइस आप लोग जो तय कर लेते हैं वो फिक्स है और उसी फिक्स प्राइस को ध्यान में रखते हुए प्रीमियम अमाउंट चेंज होता रहता है। So this is all about option market. तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग इतना ही लेके चलेंगे। इसी के साथ में मैं आप लोगों को नेक्स्ट फर्दर ऑप्शंस के वीडियो के अंदर ही आपको थोड़ा सा डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कैसे उस प्रीमियम के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है और कैसे उस प्रीमियम को हम लोग खरीद और बेच सकते हैं, जो कि हमारे लिए ज़रूरी है to get a profit. Till then आज की वीडियो में इतना ही। वीडियोस देखते रहिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जय हिंद।